अस्सलाम वालेकुम जी। So we are only left with creating the mockup of our business card design. आप लोग ऑलरेडी फेमिलियर हैं जब हमने mockup क्रिएट किया था for our quotation design project. So the process is very similar. हम यहाँ पे ग्राफिक बर्गर पे जाके एक टेम्पलेट डाउनलोड करते हैं और उस mockup टेम्पलेट को यूज़ करते हैं अपने business card के लिए। तो मैंने ग्राफिक बर्गर विज़िट की वेबसाइट, इसके बाद मैं यहाँ पे जाके business card सर्च करता हूँ। ठीक है, एंटर प्रेस किया तो मेरे सामने कुछ मॉकअप्स आ गए। आपको जो mockup पसंद है आप उसको यूज़ कर सकते हैं। सो लेट्स सी कि हमारे पास और कौन से डिज़ाइंस हैं। So it is taking a little long to load other mockups. मैंने एक mockup डाउनलोड किया था business card के लिए, हम उसी को यूज़ करते हैं जो कि ग्राफिक बर्गर से ही डाउनलोड किया हुआ है। So there is realistic business card mockup. इसको हम यहाँ से जाके अनजिप कर लेते हैं और अपने डिज़ाइन को फ़ोटोशॉप में ओपन करते हैं। सो, ये हमारे पास mockup ओपन हो गया फ़ोटोशॉप के अंदर। आ, इसकी लेयर्स समझनी थोड़ी सी आसान है एज़ कंपेयर टू जो हमने लास्ट mockup बनाया था कोटेशन डिज़ाइन के लिए। सो, इन्होंने भी यहाँ पे लिखा हुआ है इस लेयर के अंदर योर डिज़ाइन हियर, और ये आपको एक छोटा सा सिंबल नज़र आएगा। इस पर हम करेंगे जी डबल क्लिक और इस लेयर को हम कर देंगे हाइड। इसके बाद हम अपने डिज़ाइन को यहाँ पे लाके प्लेस करेंगे। सो, वापस जाते हैं Illustrator के अंदर और अपनी एक डिस्प्ले इमेज सेव करते हैं इस business card की। सो डिस्प्ले इमेज सेव करने से पहले हम अपने इन ब्लीड एरियाज़ को ख़त्म करेंगे, क्योंकि जब डिस्प्ले इमेज सेव की जाएगी तो वो इसको ब्लीड एरिया तक सेव करेगा। So we do not need that. So मैं फाइल में गया, डॉक्यूमेंट सेटअप, डॉक्यूमेंट सेटअप में जाके इसको थोड़ी देर के लिए हम लोग ज़ीरो कर लेते हैं। ठीक है, और दोबारा फाइल में जाते हैं, एक्सपोर्ट में जाते हैं, एक्सपोर्ट एज में जाते हैं और यहाँ पे अपने इस business card को सेव कर लेते हैं। सो mockup और एक्सपोर्ट, इसको आरजीबी कर लेते हैं क्योंकि हमें ये डिस्प्ले में चाहिए फॉर डिजिटल पर्पस, हमने इसको प्रिंट नहीं करना। So RGB is good for digital medium. इसको ओके करते हैं और देखते हैं जी इसने हमें क्या सेव करके दिया। Business card, ये हमारे पास विजुअल इमेज है। ठीक है जी, और इसके बाद हम वापस आते हैं फ़ोटोशॉप के अंदर और अपनी इस इमेज को ड्रैग करते हैं और यहाँ पे प्लेस करते हैं। लेट्स सी कि हमारे पास क्या रिजल्ट्स हैं। तो मॉकअप्स आप जितने भी डाउनलोड करेंगे आ, कम चांसेस हैं कि आपको एग्जैक्टली वही मॉकअप्स मिलें जिस साइज़ में आपने अपना डिज़ाइन क्रिएट किया है। सो अगर आप यहाँ पे देखें इसकी जो विड्थ है वो थोड़ी सी ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू जो डिज़ाइन हमने क्रिएट किया है। तो अगर हम इसको एक्सटेंड करके देखें तो देखते हैं कि कितना फ़र्क आता है, हमारा डिज़ाइन कितना स्ट्रेच होता है। सो डिज़ाइन स्ट्रेच हुआ है थोड़ा सा, लेकिन आपको कोई ख़ास वाज़ेह फ़र्क नज़र नहीं आएगा। सो आई थिंक विजुअल्स के लिए, mockup के लिए ठीक है देखने के लिए। इसको मैं यहाँ से कमेंट करता हूँ। इस पी एस पी फाइल को फाइल में जाके हम सेव करते हैं और वापस अपनी पी एस डी फाइल में आते हैं। तो ये उसने हमारा जो mockup है उसको अपडेट कर दिया। So this is how our design looks. Do create a mockup of your business card design as well और मुख्तलिफ एक्सपेरिमेंट्स करना बिल्कुल ना भूलिएगा। See you in the next lesson. Thank you so much.